हेलो डियर स्टूडेंट, आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं स्टैंडर्ड टेंथ की मैथ्स, जो कि new NCERT syllabus के अकॉर्डिंग है। इसकी एक्सरसाइज है 4.2। इसी चैप्टर का इंट्रोडक्शन और एक्सरसाइज 4.1 हमने पहले अपलोड कर दिया है, जिसकी लिंक हमने इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी है। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो, अगर आप देखना चाहते हो, इंट्रोडक्शन में समझना चाहते हो इस चैप्टर के बारे में, तो आप इंट्रोडक्शन में जाके इसको समझ सकते हो, एक्सरसाइज 4.1 भी कर सकते हो। आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 4.2। अगर डियर स्टूडेंट आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल पर मिलने वाले हैं आपको मैथ्स के सभी वीडियोस इजी सॉल्यूशन और इजी लैंग्वेज के साथ में। Okay, let's we start. There is first question, find the roots of the following quadratic equation by factor factorization. अब इसमें ऐसा बोला है कि फैक्टराइजेशन के मेथड से आपको इनके सॉल्यूशंस निकालने हैं, रूट्स की वैल्यूज़ निकालनी है। जैसे यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन दी गई है x square minus three x minus ten equals to zero. अब देखिए यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर थ्री एक्स और टेन। तो हम क्या करेंगे, टेन को सबसे पहले एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, टेन एक्स स्क्वायर। अब इस टेन के हमें फैक्टर इस तरीके से करने हैं कि जिसे प्लस माइनस करने पे ये जो बीच वाली वैल्यू है थ्री एक्स ये आए, माइनस थ्री एक्स आए, और जिसको मल्टीप्लाई करने पर टेन आए। तो देखिए हमने साइड में यहाँ पे इसको फैक्टराइज किया है, फाइव टू जा टेन, फाइव में से थ्री टू माइनस करेंगे तो थ्री ही आएगा। ओके, तो फैक्टराइज करते हैं, आएगा इसका answer x square minus five x plus two x minus ten. अब यहाँ पे जो बड़ी डिजिट होगी फाइव एक्स और टू एक्स में से, उसके आगे माइनस लगाएंगे ताकि जब इसको सॉल्व करें तो माइनस थ्री एक्स आंसर आए, जो कि हमें सारी इक्वेशन में इसका सिंबल का सबसे स्पेशली ध्यान रखना है। अब देखिए, अब इसके टू पार्ट्स करते हैं, x square minus five x और दूसरा पार्ट होगा टू एक्स माइनस टेन। अब देखिए, अब इसमें से हम एक्स कॉमन लेते हैं तो एक्स माइनस फाइव प्लस, अब दूसरी वाली में से भी हम टू कॉमन ले लेंगे तो क्या आएगा, एक्स माइनस फाइव। हमें यहाँ पे टू वैल्यूज मिल गई, टू ब्रैकेट्स मिल गए, एक्स प्लस टू और एक्स माइनस फाइव। तो देखो x plus two equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू होगा minus two, x minus five equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू होगा फाइव। तो देखिए यहाँ पे हमें टू वेरिएबल्स की वैल्यूज़ मिल चुकी हैं, रूट्स की वैल्यूज़। अब नेक्स्ट देखिए two x square plus x minus six. अब हम क्या करेंगे, पहले सिक्स को टू से फर्स्ट और लास्ट डिजिट को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सिक्स को टू एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। अब ट्वेल्व के इस तरीके से दो पार्ट करने हैं, जिसको मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व आए और प्लस माइनस करने पे वन आए। तो देखिए six multiply by two equals to twelve, twelve के टू पार्ट किए तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अब देखिए two x square plus four x minus three x minus six. अब हमने फोर के आगे जो इन दोनों फोर एक्स और थ्री एक्स में से बड़ी डिजिट है फोर, फोर के आगे हम प्लस लगाएंगे ताकि हमें इसका आंसर प्लस में ही मिले।
फिर देखिए अब, अब वापस हमने इसके टू पार्ट्स कर दिए, जो फोर हमें डिजिट्स मिली, एक फैक्टर एक तरफ दूसरा फैक्टर दूसरी तरफ। तो देखिए two x square plus four x में से टू एक्स कॉमन ले लेंगे तो अंदर की तरफ आएगा एक्स प्लस टू। फिर देखिए माइनस थ्री कॉमन ले लेते हैं तो अब अंदर आ जाएगा x plus two, three two जा सिक्स होता है इसलिए अंदर टू आ जाएगा। फिर टू एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू, ये दो हमें वैल्यूज़ मिली है जिसमें two x minus three equals to zero, two x equals to three, तो एक्स इक्वल्स टू आ जाएगा थ्री अपॉन टू। और दूसरी तरफ x plus two equals to zero, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू। तो यहाँ पे भी हमें रूट्स की टू वैल्यूज़ मिल गई, एक्स की टू वैल्यूज़ मिल गई, एक्स की वन वैल्यू है x equals to minus two और दूसरी है x equals to three upon two. फिर देखिए थर्ड है यहाँ पे two x square plus seven x plus five root two. अब क्या करेंगे, फाइव रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो रूट टू रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाई बाय फाइव, जो हमने साइड में लिखा है किस तरीके से सॉल्व किया है वो। फाइव टू जा टेन, टेन को टू पार्ट में डिवाइड करना है, इसको फैक्टोराइज करना है। तो देखो फाइव टू जा टेन, अब फाइव और टू को प्लस करेंगे तो सेवन एक्स आ जाएगा, फाइव और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन आ जाएगा। तो देखिए root two x square plus two x plus five x plus five root two equals to zero. Same two part में डिवाइड करके इनमें से कॉमन निकालेंगे हम। तो फर्स्ट में से हमने कॉमन निकाला रूट टू एक्स, तो अंदर आ जाएगा एक्स प्लस रूट टू। दूसरे में से कॉमन निकाला हमने प्लस फाइव, तो अंदर आ जाएगा x plus root two. Brackets वाली वैल्यू हमेशा सेम आएगी। अगर आपकी ब्रैकेट वाली वैल्यू सेम नहीं आ रही है तो आप समझ जाना कि आपका आंसर रॉन्ग आ रहा है, आपका फैक्टराइजेशन रॉन्ग है या आपका कोई सिंबल मिस्टेक है। इसके बाद में हम दोनों ब्रैकेट्स को अलग कर देंगे, root two x plus five, this is the first bracket, then second bracket is x plus root two. तो देखिए root two x plus five equals to zero, root two x equals to minus five, तो एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा minus five upon root two. इसी तरीके से दूसरी तरफ हो जाएगा x plus root two equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा माइनस रूट टू। तो यहाँ पे भी हमें रूट्स की टू वैल्यूज मिल गई, वेरिएबल की टू वैल्यू मिल गई। फर्स्ट वैल्यू होगी minus five upon root two और सेकंड वैल्यू होगी एक्स की माइनस रूट टू। इसी तरीके से फोर्थ वाला है जिसमें हमें दिया गया है two x square minus x plus one upon eight. अब सबसे पहले क्या करेंगे, वन अपॉन एट को टू एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्स स्क्वायर अभी रहने देखे, देखिए मैंने यहाँ पे किया है, ये टू है मल्टीप्लाई बाय वन अपॉन एट। अब टू से एट कैंसिल हो जाएगा तो वन अपॉन फोर आ जाएगा। वन अपॉन फोर को टू पार्ट्स में हमें डिवाइड करना है कि जिसको प्लस माइनस करने पे सिर्फ एक्स आए और मल्टीप्लाई करने पे वन अपॉन एट आए। तो देखिए वन वन अपॉन फोर आए, सॉरी। तो देखिए वन अपॉन टू और वन अपॉन टू इसके टू पार्ट कर दिए हमने, टू टू जा फोर। तो देखिए यहाँ पे लिखा है two x square minus one upon two x minus one upon two x plus one upon eight equals to zero. अब देखिए सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पे सबका हम एलसीएम ले लेंगे तो यहाँ पे सबसे बड़ी वैल्यू क्या है, एट है। तो एलसीएम जब हम लेंगे तब भी एट आएगा। तो इस एट को सबसे नीचे लिखने के लिए क्या करेंगे, टू एक्स स्क्वायर के नीचे कुछ भी नहीं तो वन लिख देते, वन एट ज़ा एट, तो इसी एट को एट ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर से, तो एट टू जा सिक्सटीन, तो sixteen x square upon eight minus अब टू फोर जा एट, तो ये नीचे एट आ गया और यहाँ पे जो टू फोर जा आया तो फोर को ऊपर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो one x multiply by four equals to four x minus same यही हो जाएगा, यहाँ पे भी फोर एक्स आ जाएगा plus one upon eight equals to zero. अब देखिए अब फर्स्ट वाली वैल्यू में से क्या निकाल दिया हमने, फोर एक्स अपॉन एट, तो अंदर क्या रहा फोर एक्स माइनस वन, क्योंकि फोर एक्स अपॉन एट बाहर निकल गया है। फिर दूसरी जगह हम क्या करेंगे, माइनस वन अपॉन एट बाहर निकाल देंगे, तो अंदर क्या रहेगा one four x minus one, one upon eight जब हम बाहर निकालते हैं तो देखिए वन अपॉन एट पूरा बाहर निकल गया, तो यहाँ पे सिर्फ फोर एक्स रहा और यहाँ पे से वन अपॉन एट बाहर निकला माइनस का, तो यहाँ पे रहेगा वन। तो ये देखो ब्रैकेट में सेम वैल्यूज आ गई, इट मीन्स हमारी वैल्यूज अभी तक सही आ रही है। फिर हम दोनों को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, four x upon eight minus one upon eight equals to zero एक तरफ आ जाएगा और four x minus one equals to zero एक तरफ आ जाएगा। फिर देखिए जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो four x upon eight equals to one upon eight, जब हम इक्वल्स टू के राइट साइड में ले जाते हैं तो ये माइनस का प्लस में चेंज हो जाएगा, एट से एट कैंसिल हो जाएगा, तो four x equals to one, तो x equals to one upon four. इसी तरीके से four x minus one equals to zero, तो four x equals to one, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन अपॉन फोर। यहाँ पे रूट्स की वैल्यू दोनों सेम आ रही है। फिर फिफ्थ नंबर है hundred x square minus twenty x plus one equals to zero. अब इसको हमें सॉल्व करना है। अब यहाँ पे वन है तो वन लास्ट डिजिट वन है और फर्स्ट में है हंड्रेड, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हंड्रेड आया। अब इसको प्लस माइनस करने पे ट्वेंटी आना चाहिए और इसको मल्टीप्लाई जब हम करें तो हंड्रेड आना चाहिए, तो टेन टेन ज़ा हंड्रेड, जो कि हमने साइड में फैक्टोराइज करके दिखाया है। देखिए अब यहाँ पे हम लिख देते हैं hundred x square minus ten x minus ten x plus one, ten x और टेन एक्स माइनस के दोनों तो आपस में प्लस होंगे तो माइनस ट्वेंटी एक्स आ जाएगा। फिर देखिए टेन एक्स कॉमन ले लेंगे तो टेन एक्स माइनस वन अंदर की तरफ आ जाएगा। फिर आगे में से वन माइनस वन कॉमन लेंगे तो अंदर क्या आ जाएगा टेन एक्स माइनस वन, क्योंकि बाहर कॉमन में माइनस लिया है इसलिए अंदर साइन चेंज हो जाएगा। फिर इसके दो ब्रैकेट्स बना लेंगे, फर्स्ट ब्रैकेट में होगा टेन एक्स माइनस वन, दूसरे में होगा टेन एक्स माइनस वन।
फिर ten x minus one equals to zero, ten x equals to one, x equals to minus sorry one upon ten. इसी तरीके से ten x minus one equals to zero, ten x equals to one, तो एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा वन अपॉन टेन। तो देखिए दोनों रूट्स की वैल्यू सेम आई है, एक्स की वैल्यूज सेम आई है, x equals to one upon ten and दूसरी वैल्यू भी वन अपॉन टेन ही है। अब सेकंड क्वेश्चन में ऐसा लिखा है कि solve the example problem given in example one. अब हमें क्या करना है कि इसमें एग्जाम्पल जो दिया गया है उसके अकॉर्डिंग इसकी इक्वेशन बनानी है और फिर उससे हमें उसको सॉल्व करना है। John and Jeevanti together have twenty five marbles. दोनों के पास कितनी मार्बल है? Twenty five. Both of them lost five marble each. अब दोनों के पास से फाइव फाइव मार्बल खो गई है। And the product of the number of marble they now have is one hundred twenty four. और इन दोनों के मार्बल्स का अगर प्रोडक्ट करते हैं तो वो होगा one hundred twenty four. We we would like to find out how many marble they had to start with. अब इसमें ऐसा पूछा है कि बताइए कि स्टार्टिंग में इन दोनों के पास में कितनी मार्बल थी। तो देखिए let the number of marble John had, John के पास में कितनी मार्बल है? एक्स। तो जीवन की जीवंती के पास कितनी मार्बल हो जाएगी? अगर जॉन के पास है टोटल नंबर ऑफ मार्बल्स अगर फोर्टी फाइव है तो इसमें से क्या होगा, एक्स माइनस हो जाएगा। ये सॉरी फोर्टी फाइव है, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लिख दिया है, फोर्टी फाइव मार्बल्स है दोनों के पास में। तो मार्बल जीवंती है फोर्टी फाइव में से एक्स माइनस कर देंगे तो ये जीवंती की मार्बल्स हो जाएगी। बोथ लॉस्ट मार्बल फाइव, तो जॉन के पास से भी फाइव मार्बल्स गई तो एक्स माइनस फाइव, जीवंती के पास से भी फाइव मार्बल गई तो forty five minus x minus five. अब जॉन के पास मार्बल का नंबर आ गया, जीवंती के पास मार्बल का नंबर आ गया। इन दोनों का प्रोडक्ट किसके बराबर, वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर के बराबर है। तो देखिए x minus five multiply by forty minus x, क्योंकि फोर्टी फाइव में से फाइव माइनस कर देंगे तो फोर्टी माइनस एक्स आ जाएगा इक्वल्स टू one hundred twenty four. अब हम जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले x को फोर्टी माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर माइनस फाइव को फोर्टी माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं इक्वल्स टू one hundred twenty four. तो ये जो आंसर आएगा इसका सॉल्व करेंगे तो forty x minus x square minus five को फोर्टी से करेंगे तो माइनस टू हंड्रेड, फाइव को एक्स से करेंगे तो प्लस माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इसलिए plus five x equals to one hundred twenty four. अब हम इसको असेंडिंग ऑर्डर में लिख देते हैं, इसके स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख देते हैं, minus x square plus forty five x minus two hundred equals to one hundred twenty four. अब वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर को हम लेफ्ट साइड में ले लेंगे इक्वल्स टू के, तो ये आ जाएगा minus x square plus forty five x minus two hundred minus one hundred twenty four equals to zero. अब आएगा माइनस, पूरे इक्वेशन को जब हम सॉल्व करते हैं तो minus x square plus forty five x minus three hundred twenty four, क्योंकि माइनस माइनस आपस में प्लस हो जाएगा, बड़ा नंबर टू हंड्रेड है तो इसका साइन आ जाएगा, तो माइनस थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर। अब माइनस क्या करेंगे हम, इसमें से कॉमन ले लेते हैं तो अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे। तो देखिए x square plus forty five x minus three hundred twenty four, जब हम इसको ओपन करेंगे माइनस हटा देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस is common, जो कि मैंने ब्रैकेट में लिखा है। देखिए अब आंसर आएगा x square minus forty five x plus three hundred twenty four equals to zero. अब हम करेंगे इसको फैक्टराइज। तो देखिए थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर को जब हम फैक्टराइज करेंगे तो साइड में मैंने लिखा है थर्टी सिक्स नाइन जा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर, और थर्टी सिक्स में से जब हम माइनस प्लस या माइनस करेंगे तो इसका आएगा फोर्टी फाइव एक्स। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको सॉल्व किया, x square minus nine x minus thirty six x plus three hundred twenty four equals to zero. अब फर्स्ट में से हम एक्स कॉमन ले लेते हैं तो अंदर आ जाएगा एक्स माइनस नाइन, और सेकंड में से थर्टी सिक्स कॉमन ले लेंगे तो अंदर आ जाएगा एक्स माइनस नाइन। फिर दोनों ब्रैकेट से अलग करेंगे तो एक्स माइनस नाइन और x minus thirty six, x minus nine equals to zero तो x equals to nine, x minus thirty six equals to zero तो एक्स इक्वल्स टू थर्टी सिक्स। इसी तरीके से हमें एक्स की दोनों वैल्यूज़ मिल गई है। यहाँ पे एक एक्स की वैल्यू होगी नाइन और एक एक्स, एक्स की वैल्यू होगी थर्टी सिक्स। अब इन दोनों का जब हम प्लस करेंगे तो इनका ओवर टोटल आ जाएगा thirty six plus nine forty five. तो दोनों का सम कितना था, फोर्टी फाइव था, जो कि यहाँ पे क्लियर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a cottage industry produce a certain number of toys in a day. एक कॉटेज इंडस्ट्री है वो एक दिन में कुछ नंबर टॉयज बनाती है। क्लियर नहीं किया है कि कौन से नंबर, तो हम लेट कर देंगे कि that let the number of toys equals to x. The cost of production of each toy was found to be 55 minus the number of toys produces in a day. अब इसमें क्या बोला है कि the cost of production of each toy, एक टॉय के प्रोडक्शन में जो कॉस्ट आती है वॉज फाउंड, वो मिली है to be 55 minus the number of toys produce in a day. वो कितनी है कि एक दिन में जितने टॉयज प्रोड्यूस किए जाते हैं ना उसकी, उससे 55 माइनस 55 नंबर कम है। On a particular day the total cost of production was rupees seven hundred fifty. अब एक दिन में जो है उसकी टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट कितनी आती है टोटल टॉयज की, seven hundred fifty. We would like to find out of number of toys produces on that day. अब हमें यहाँ पे क्या निकालना है कि उस दिन कितने टॉयज बने थे। तो देखिए let the number of toys, जैसे हमने पहले माना था कि एक्स है, अब उसमें से ईच टॉय की अगर टोटल नंबर ऑफ टॉयज़ की जो नंबर है वो एक्स मानते हैं तो एक्स में से 55 माइनस कर देंगे तो ये पर टॉय की कॉस्ट आ जाएगी। तो cost of each toy equals to 55 minus x, क्योंकि जो पूरे दिन में जो टॉयज़ बन रहे हैं उनकी उससे फिफ्टी फाइव माइनस करते हैं तो एक टॉय की कॉस्ट आ जाती है। क्लियर हो गया आपको? ओके, आगे चलते हैं। टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट कितनी है? सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। तो क्या करेंगे हम, टोटल कॉस्ट को इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। X multiply by fifty five minus x, number of toys और नंबर ऑफ एक टॉय की कॉस्ट, नंबर ऑफ टॉयज और एक टॉय की कॉस्ट से दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सेवन हंड्रेड फिफ्टी। फिर फिफ्टी इसको सॉल्व करेंगे तो fifty five x minus x square equals to seven hundred fifty minus x square plus fifty five x minus seven hundred fifty equals to zero. Minus अगर हम बाहर ले लेते हैं तो इसके साइन अंदर की तरफ चेंज हो जाएंगे। X square minus fifty five x plus seven fifty equals to zero. अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सेवन फिफ्टी के फैक्टोराइज, सेवन फिफ्टी को फैक्टोराइज करना है। इस तरीके से करना है कि प्लस माइनस करने पर फिफ्टी फाइव आए और मल्टीप्लाई करने पे सेवन हंड्रेड फिफ्टी आए। तो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों को फैक्टोराइज किया है। ये thirty multiply by twenty five, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन फिफ्टी आएगा और माइनस माइनस करेंगे दोनों का तो ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव एक्स। तो देखिए x square minus thirty x minus twenty five x plus seven hundred fifty equals to zero. तो अब इसको हम सॉल्व करते हैं कॉमन लेकर के। तो फर्स्ट कॉमन में एक्स बाहर आ गया, x minus thirty, second common में माइनस ट्वेंटी फाइव बाहर आ जाएगा, एक्स माइनस थर्टी अंदर रहेगा। तो दो ब्रैकेट्स मिल गए हमें, एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव और दूसरा है x minus thirty. X minus twenty five equals to zero, तो x equals to twenty five, x minus thirty equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू थर्टी। तो हमें दोनों वैल्यूज़ मिल गई यहाँ पे एक्स की, ट्वेंटी फाइव और थर्टी। लाओ सॉरी डियर स्टूडेंट, इसका शायद क्वेश्चन मिस हो गया है। ये क्वेश्चन नंबर था हमारा सॉल्यूशन, क्वेश्चन नंबर बी। ये है क्वेश्चन नंबर सी का सॉल्यूशन है, जिसमें फर्स्ट नंबर दिया गया है, फिर सेकंड नंबर हमें फाइंड करना है और उनका दोनों का जो प्रोडक्ट है वो वन हंड्रेड एटी टू के बराबर है। आप इसका क्वेश्चन बुक में देख लीजिएगा, शायद इसमें मेरे से मिस हो गया है। मैं आपको इस सी का सॉल्यूशन बता देती हूँ। Let the first number be x, then second number क्या होगा, सो ट्वेंटी सेवन में से एक्स माइनस कर देंगे। इसमें ऐसा है कि दोनों का सम जो है वो ट्वेंटी सेवन है, तो पहला अगर एक्स मानते हैं तो सेकंड नंबर निकालने के लिए ट्वेंटी सेवन में से एक्स हम माइनस कर देते हैं। अब इन दोनों का जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो वन हंड्रेड एटी टू इसका प्रोडक्ट आता है। तो देखिए ये हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया है, X multiply by twenty seven minus x equals to one hundred twenty. जब हम इसको सॉल्व करेंगे twenty seven x minus x square equals to one hundred eighty two. Twenty seven x minus x square जो वन हंड्रेड एटी टू है इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा ये। अब हम एक पूरी डिजिट को प्रॉपर करने के लिए माइनस कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा one x square minus twenty seven x plus one hundred eighty two equals to zero. अब वन हंड्रेड एटी टू को जब हम फैक्टराइज करते हैं तो थर्टीन मल्टीप्लाई बाई फोर्टीन। अब इनको प्लस माइनस करने पे ट्वेंटी सेवन एक्स आते हैं, तो देखिए यहाँ पे x square minus fourteen x minus thirteen x plus one hundred eighty two equals to zero. Fourteen और थर्टीन को जब हम माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस करेंगे तो माइनस ट्वेंटी सेवन एक्स आ जाएगा। फिर सेम प्रोसेस होगा, कॉमन लेंगे, फर्स्ट कॉमन लेंगे तो एक्स, एक्स माइनस फोर्टीन अंदर आ जाएगा, सेकंड में से माइनस थर्टीन कॉमन ले लेंगे, एक्स माइनस फोर्टीन अंदर आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर। तो देखिए एक्स माइनस थर्टीन और सेकंड ब्रैकेट होगा एक्स माइनस फोर्टीन। अब जब हम इसके वेरिएबल फाउंड करेंगे तो x minus thirteen equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू थर्टीन, और x minus fourteen equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू फोर्टीन। यहाँ पे रूट्स की टू वैल्यूज आएगी, थर्टीन और फोर्टीन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, find two consecutive positive integers sum of whose square is three hundred sixty five. हमें यहाँ पे क्या करना है कि दो कॉन्जिक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स निकालने हैं जिनका स्क्वायर का सम जो है वो थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव के बराबर है। तो देखिए let the first consecutive number be x, the other consecutive number be x में प्लस वन करेंगे तो दूसरा नंबर आ जाएगा। दोनों पॉजिटिव इंटीजर्स हो गए कॉन्जिक्यूटिव नंबर। अब इन दोनों का सम, इन दोनों का सम, स्क्वायर का सम जो है वो क्या होगा, थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव। तो देखिए x square plus x plus one का square equals to three hundred sixty five. तो जो एक्स प्लस वन का स्क्वायर है इसको हम किससे सॉल्व करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर से। तो इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आता है, a square plus two a b plus b square. ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है a square plus two a b plus b square. इसी से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए एक्स को सॉल्व किया, एक्स स्क्वायर को, तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर करेंगे तो देखिए x square plus two a b, तो two into x into one और वन का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो इसको जो कम्प्लीटली जब हम सॉल्व करेंगे, ये सॉरी थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव आएगा, सिक्सटी फाइव लिखना रह गया है यहाँ पे, आप लिख दीजिएगा x square plus x square plus two x plus one equals to three hundred sixty five.
Two x square plus two x equals to three hundred sixty five, जो प्लस का वन है इक्वल्स टू के राइट साइड में जाके माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर। तो two x square plus two x equals to three hundred sixty four. अब हम इसमें से क्या करेंगे कि टू एक्स स्क्वायर में से two x square plus two x में से टू कॉमन ले ले तो अंदर आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, और इस टू को थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी टू। अब हमें यहाँ पे वैल्यू इक्वेशन क्या मिली है, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर को टू से कट किया तो वन हंड्रेड एटी टू, तो x square plus x equals to one hundred eighty two. तो x x square plus x minus one hundred eighty two equals to zero. अब ये वन हंड्रेड एटी टू को फैक्टराइज करेंगे तो आ जाएगा थर्टीन मल्टीप्लाई बाई फोर्टीन। तो देखिए यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पे प्लस का आना चाहिए, तो अब ये जो थर्टीन एक्स और ये फोर्टीन एक्स है, फोर्टीन के आगे माइनस लगा देंगे और थर्टीन के आगे हम प्लस लगा देंगे। फोर्टीन के आगे माइनस प्लस हमें सॉरी फोर्टीन के आगे प्लस लगाएंगे, थर्टीन के आगे हम माइनस लगाएंगे, ताकि फोर्टीन में से जब थर्टीन माइनस करेंगे तो हमें प्लस एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। फिर minus one hundred eighty two equals to zero. फिर हम कॉमन ले लेंगे तो एक्स एक्स माइनस थर्टीन यहाँ कॉमन आ जाएगा, plus fourteen x minus thirteen यहाँ पे भी कॉमन आ जाएगा। तो x minus thirteen x minus fourteen, ये दो ब्रैकेट्स मिले, x minus thirteen equals to zero, तो x equals to thirteen, x plus fourteen equals to zero, तो x equals to minus fourteen. यहाँ पे जो साइन लगाना रहेगा फिर से सुन लीजिए, थर्टीन एक्स के आगे माइनस का साइन आएगा, फोर्टीन एक्स के आगे प्लस का साइन आएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो फोर्टीन में से थर्टीन जाएगा तो एक्स आ जाएगा। तो हमें यहाँ पे दोनों वैल्यूज़ मिल चुकी है। First number x equals to thirteen, तो अदर नंबर कितना हो जाएगा x minus x plus one, तो थर्टीन में हम प्लस वन कर देंगे तो फोर्टीन हो जाएगा। दूसरी एक्स की वैल्यू जो माइनस फोर्टीन आई है वो नहीं काउंट होगी, माइनस माइनस वाली वैल्यू हम काउंट नहीं करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन फाइव है यहाँ पे, the altitude of a right triangle is seven centimetre less than its base. जो एल्टीट्यूड है एक राइट एंगल का वो सेंटी इज सेवन सेंटीमीटर है, less than its base, seven centimetre base से कम है जो ट्रायंगल का एल्टीट्यूड है वो। If the hypotenuse is thirteen centimetre find the other two side. तो let base equals to S x, then altitude equals to x minus seven. तो हाइपोटेंशियस कितना हो जाएगा, इसमें थर्टीन दिया गया तो हम थर्टीन लिख देते हैं। By Pythagoras theorem b square plus a square equals to h square, तो b square equals to x, b equals to x है बेस एक्स है और इसका एल्टीट्यूड ए वो क्या है, एक्स माइनस सेवन है और हाइपोटेंसिस एच कितना है, थर्टीन है। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो x square plus x square minus two multiply by x multiply by seven plus seven का square equals to one hundred sixty nine. Completely solution होगा तो एक्स और एक्स प्लस हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर प्लस हो जाएगा तो two x square minus fourteen x plus forty nine equals to one hundred sixty nine. Next two x square minus fourteen x plus forty nine minus one hundred sixty nine equals to zero. One hundred sixty nine को हम इक्वल्स टू के राइट साइड में ले लेते हैं तो ये माइनस हो जाएगा। Next two x square minus fourteen x minus one hundred twenty equals to zero. अब इसमें से हम टोटली टू कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ पे हमें जो इक्वेशन मिलेगी वो इक्वेशन होगी x square minus seven x minus sixty equals to zero. अब हम क्या करेंगे, सिक्सटी के टू पार्ट कर देंगे, फैक्टराइज कर देंगे, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी। अब ट्वेल्व में से फाइव गए तो सेवन, तो कहीं यहाँ हो जाएगा x square minus twelve x plus five x minus sixty equals to zero. Common ले लेंगे सेम एज यूजुअल, तो एक्स कॉमन लिया एक्स माइनस ट्वेल्व, यहाँ से फाइव कॉमन लिया x minus twelve equals to zero, x plus five equals to zero, तो x equals to minus five, x minus twelve equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू ट्वेल्व। अब जो पॉजिटिव वैल्यू होती है वही हम लेते हैं, तो जो हमने बेस माना था एक्स वो आ गया ट्वेल्व, तो एल्टीट्यूड हो जाएगा ट्वेल्व में से सेवन माइनस कर देंगे तो फाइव। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है, a cottage industry produce a certain number of pottery article in a day. कुछ नंबर ऑफ पॉटरी आर्टिकल एक दिन में प्रोड्यूस करते हैं। It was observe on a particular day that the cost of production of each article was three more than twice the number of article produces on that day. अब इसमें बताया गया कि इट वॉज ऑब्जर्व, ऑब्जर्व किया गया कि एक पर्टिकुलर डे पर the cost of production, production की जो कॉस्ट है वो ऑफ ईच आर्टिकल, एक आर्टिकल के प्रोडक्शन की जो कॉस्ट है वो थ्री मोर है, किससे है, थ्री मोर है than twice the number of article. जो नंबर ऑफ आर्टिकल है उसके ट्वाइस से थ्री ज़्यादा है। If the total cost of production on the, that day was 90, find the number of article produces and the cost of each article. तो देखिए बहुत ही सिंपल है, let the number of article X per day, तो द कॉस्ट ऑफ आर्टिकल हो जाएगी ट्वाइस उस दिन जो एक दिन में कितने वो पूरे बन रहे हैं आर्टिकल्स, एक्स बन रहे हैं, तो उसका ट्वाइस कॉस्ट जो थी वो कितनी थी, टोटल जो नंबर ऑफ आर्टिकल है उनका ट्वाइस, तो एक्स है टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल, उसका ट्वाइस टू एक्स हो गया, उससे तीन ज़्यादा है तो ये हो गया प्लस थ्री। अब देखिए अब इन दोनों का जो प्रोडक्ट है जो वो, वो कितना हो जाएगा, देखिए the total cost of production on that day was 90। तो टोटल प्रोडक्शन निकाल देंगे तो क्या कर देंगे कि टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल को हम ईच कॉस्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो x multiply by two x plus three equals to ninety, तो two x square plus three x equals to ninety, two x plus three x minus ninety equals to zero. Ninety की टू नाइन्टी टू टू ज़ा वन हंड्रेड एट्टी, तो वन हंड्रेड एट्टी की टू पार्ट करेंगे तो फिफ्टीन ट्वेल्व जा वन हंड्रेड एटी। तो two x square minus twelve x plus fifteen x minus ninety equals to zero. Same as usual common ले लेंगे तो टू एक्स कॉमन लेते हैं तो अंदर आ जाएगा एक्स माइनस सिक्स, और यहाँ से प्लस फिफ्टीन कॉमन लेते हैं तो अंदर आ जाएगा x minus six. Two x plus fifteen equals to zero, तो two x equals to minus fifteen, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी minus fifteen upon two. Minus की वैल्यू को हम काउंट नहीं करते तो इसको हटा देते हैं। नेक्स्ट है x minus six equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू सिक्स, हम यही वाली वैल्यू लेंगे। Then number of article equals to six, cost of one article equals to two x plus three. तो इसको हम क्या करेंगे, टू को सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो twelve, twelve plus three equals to fifteen, तो cost of one article equals to fifteen. Dear student, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा, एक्सरसाइज समझ में आई होगी। थोड़ा बहुत कोई भी कंफ्यूजन हो, कहीं भी प्रॉब्लम आपको, आपको क्रिएट हो रही हो तो आप हमें कमेंट में लिख करके उसका सॉल्यूशन पूछ सकते हैं, हम आप उसका, आपको उसका आंसर ज़रूर देंगे। डियर स्टूडेंट, अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you so much.